prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. मुम्ब्रा के साहूजी नगर में रहने वालों को रेलवे की तरफ से नोटिस दिया गया है। नोटिस मिलने के बाद एक बार फिर लोगों में अपने घरों को लेकर फिक्र बढ़ गया है। आपको बता दें कि इसके पहले भी रेलवे ने नोटिस दिया था जिसमें सात दिनों में घर खाली करने को कहा गया था, मगर खासदार और स्थानीय विधायक के हस्तक्षेप के बाद मामला शांत हुआ था। मगर अब आज रेलवे ने जो नोटिस दिया है उसमें सभी लोगों को ग्यारह मार्च से पहले मुंबई स्थित डीआरएम ऑफिस में आने के लिए कहा गया है। नोटिस मिलने के बाद स्थानीय लोगों ने गृह निर्माण मंत्री जितेंद्र आव्हाड से संपर्क किया, जिसके बाद मंत्री जितेंद्र आव्हाड के आदेश पर एनसीपी के kalwa mumbra विधानसभा अध्यक्ष शमीम खान और बबलू सेमना अपने अन्य तमाम कार्यकर्ताओं के साथ साहूजी नगर पहुंचे और जिन लोगों को रेलवे की तरफ से नोटिस मिला है उन सभी परिवारों से मुलाकात की और इस दौरान शमीम खान ने मीडिया से बातचीत करते हुए क्या कुछ कहा है, सुनिए। शमीम भाई, ये मुम्ब्रा रेलवे स्टेशन के पास साहूजी नगर इलाका है। यहाँ पर एक बार पहले भी नोटिस दिया गया था रेलवे की तरफ से, उस टाइम पे काफ़ी जो है इस पे नेताओं ने दखल भी दिया था, लेकिन आज फिर यहाँ पर जो है रेलवे की तरफ से नोटिस दिया गया है।
मैं और मेरे ब्लॉक प्रेसिडेंट बबलू शिमना जी, जो मुम्ब्रा के ब्लॉक प्रेसिडेंट हैं, हम लोग इस वक्त साहूजी नगर में खड़े हैं। यहाँ की आवाम के साथ, गरीब बस्ती के साथ, सलम इलाके के इन गरीबों के साथ। हम बताना चाहेंगे आपको कि आज हमारे नेता housing minister doctor Jitendra Awhad साहब का अब से एक घंटा पहले हमें कॉल आया था कि शमीम भाई, आप बबलू शिमना से कांटेक्ट करके आप दोनों वहाँ पहुँचो और वहाँ पे कुछ नोटिस इशू किया है डीआरएम के ऑफिस से। तो हम बबलू शिमना जी, हमारा यहाँ का लोकल के सब बच्चे आरिफ और महबूब भाई, तमाम लोग यहाँ पे, लाली भाई, तमाम लोग यहाँ पे सब जमा हुए और आकर के यहाँ के लोगों से हमने मुलाकात किया। इस्लामुद्दीन भाई, नीलेश भाई, अभी मौसी ने एक बात कहा। मौसी, यहाँ कब से रहती हैं आप?
वो चालीस से ऊपर हो गया।
मौसी ने कहा कि जब महानगर पालिका नहीं हुआ था, ये ग्राम पंचायत में था, जब से यहाँ बसते हैं हम लोग।
हाँ।
तो मैं ये रेलवे को बताना चाहता हूँ और कहना चाहता हूँ कि बार बार हमारे नेता housing minister doctor Jitendra Awhad साहब की जानिब से आपको अपील हो रही है। देखिए, अभी सेंट्रल के हमारे मिनिस्टर रेलवे के सर भी आए थे, मुंबई में दौरा था उनका नीलेश भाई, तो उन्होंने उनसे भी मुलाकात मिनिस्टर साहब ने किया था। वो वायरल हुआ था बबलू भाई, याद है ना आपको कि मिनिस्टर साहब मुम्ब्रा के आपके साहूजी नगर के लिए बात कर रहे थे।
तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि जब यहाँ के मिनिस्टर साहब पूरी ताकत से लगे हुए हैं गरीबों के साथ में, तो बार बार ये नोटिस दे करके, बार बार ये नोटिस दे करके आप उन्हें ये कहते हैं, इस नोटिस में ये लिखा हुआ है कि इन लोगों को डी आर एम ऑफिस ग्यारह तारीख के पहले बुलाया गया है, ग्यारह मार्च के पहले।
शमीम भाई, आज जो नोटिस दी गई है, इस नोटिस में क्या कहा गया है?
अभी मैंने और इनको ये कहा गया है कि आपके जो डॉक्यूमेंटेशन है, चाहे वो टैक्स पावती हो, चाहे वो पानी सप्लाई का हो, चाहे वो आपका घर पट्टी हो, जो कुछ भी है वो डॉक्यूमेंट के साथ आप लोग डी आर एम ऑफिस पहुंचे, ऐसा इसमें लिखा हुआ है। तो मैंने ये सब अपडेट यहाँ आकर के हमने बबलू शिमला जी ने मंत्री जी को दिया। मिनिस्टर साहब ने कहा है, अभी मनीषा जी किधर हैं, मनीषा जी से बात हुई तो उनको अभी मंत्री जी ने कहा है और आपकी यहाँ की आवाम से कहा है कि बबलू शिमला को हम ये जिम्मेदारी देते हैं, आरिफ को और महबूबा को जिम्मेदारी देते हैं कि आप इनके जो डॉक्यूमेंटेशन मांगे गए हैं आप लोग उनको जमा करें अपने ऑफिस के ऊपर, और हम लोग एक दिन एक बस लगाएंगे यहाँ पे और बस के साथ इनको लेकर के मुंबई जाएंगे डी आर एम ऑफिस ग्यारह तारीख के पहले, और वहाँ मंत्री जी खुद मौजूद होंगे। और इंशाअल्लाह ताला हम यानी हमारे नेता डॉक्टर जितेंद्र आव्हाड साहब पे इतना यकीन रखते हैं कि वो उन्होंने हमेशा गरीबों के लिए, पिछड़ों के लिए आवाज़ उठाई है और इनका इंसाफ दिला करके ही रहेंगे। मैं आपके माध्यम से यही कहना चाहता हूँ।
मला सकाळी रेल्वेची नोटीस आली, त्याच्यामुळे त्यांनी आमच्या घरामध्ये सगळ्यांना नोटीसी देऊन गेले. पण जितेंद्र आव्हाडचा आता फोन आला आम्हाला की आम्ही तुम्हाला घरं सोडून देऊन दिल्याशिवाय घर टा सोडून देणार नाही, तरी पण तुम्ही काही घाबरू नका, सगळं काही मी बघेन. कुछ बताया नहीं, सिर्फ उन लोग ने हमारा घर की लाइट का बिल लिया और उसके ऊपर नोटिस दे दिया.
म्हणजे तुमच्या पाठीमागे आता जितेन जितेन आव्हाड सरांचा हात आहे.
हां, जितेंद्र आव्हाड साहेब आम्हाला सांगितले त्यांनी फोन करून आता की मी सगळं सगळं बघीन, तुम्ही काही काळजी करू नका, असं सांगितलं.
डी आर एम साहब से हम ये मांग करते हैं कि सर जिस तरीके से बार बार आप इनको आज सेकंड टाइम नोटिस भेज रहे हैं, तो सर हम बताना चाहते हैं आपसे कि ये लोग यहाँ उन्नीस सौ अस्सी से बसते हैं, पहले इनका पर्याय दो
शमीम भाई, पहले पहले जो नोटिस दिया गया था वो सात दिन में खाली करने के लिए दिया गया था, लेकिन अभी जो नोटिस है ये बताया जा रहा है कि इन्हें ग्यारह तारीख जो है डी आर एम ऑफिस बुलाया गया है।
जी। उसके बाद मिनिस्टर साहब रात में आए थे, डॉक्यूमेंट मंगाया है, ठीक है, हम हमको जो उन्होंने इंस्ट्रक्शन दिया है नोटिस के माध्यम से वो हम लोग करेंगे उनके लिए। लेकिन मैं कहना चाहता हूँ डी आर एम साहब से, मैं रेलवे प्रशासन से कहना चाहता हूँ कि सर पहले इन गरीब बस्ती को साहब कहीं कोई पर्याय दो, उसके बाद साहब अगर आप कहेंगे तो साहब ये रूम खुद आके हम तोड़ देंगे, लेकिन उसके पहले उनको पर्याय दो, विदाउट पर्याय कुछ नहीं होगा।